तो आज हम यहां पर mixture का question देखने वाले है जिसमें दो चीजों का mixture किया गया है ठीक है पहले question पढ़ लेते हैं और क्या पूछा है वो देख लेते हैं टू एलोई अप copper and zinc are mixed in the ratio 4 is to 1 and 1 is to 3 यहां पर दो mixture दिये गये हैं जिसमें copper and zinc 4 is to 1 and 1 is to 3 ratio में हैं फिर्स का है 10 kg second का है 16 kg यह होगा total quantity some of the pure copper are melted together and alloy was obtained in which the ratio of copper to zinc was 3 to 2 मतलब देखो दो alloy का mixture कर दिया उसमें फिर से pure copper भी add कर दिया ऐसा होने के बाद जो ratio आता है copper to zinc का वो आता है 3 to 2 अब यहां पर देखो क्या है question पूछा है finally question is very important find the weight of the new alloy finally alloy जो है total सबका addition करने के बाद में कितना होने वाला है मैं यहां पर जैसे कि लिखता हूं देखो यह है 4 is to 1 लेकिन है यह है कितना 10 kg ठीक है और यह है 16 kg अब इनको अगर copper और zinc copper और zinc यहां पर 4 is to 1 and 1 is to 3 के ratio में अगर इसको divide कर दिया तो यह आता है 10 by 5 5 2 यह 8 आएगा यह 2 आएगा 16 यह 4 यह 4 आएगा यह 4 और यह 12 आएगा तो यह है 8 kg यह है 2 kg यह है 4 kg और यह है 16 kg अब देखो आगे क्या करना है आगे सबसे पहले इसको mix कर दो copper में copper add कर दो तो copper कितना हो जाएगा 8 और 4 12 kg और zinc कितना हो जाएगा 2 and 12 14 kg now हमें करना क्या है इसमें pure copper add करना है तब जाके इसका ratio जो है वो आएगा 3 is to 2 आप थोड़ा सोचो अगर मैं यह जीन तो आजाएगा तो 2 का मतलब अगर 14 है तो आपको 3 का मतलब कितना होना चाहिए था 3 multiply by 14 divided by 2 it will 21 kg तो यहां पर आपको 21 kg चाहिए इसका मतलब यहां पर add कितना होगा यहां पर add कितना होगा 9 लेकिन कितना है यह आपको पूछा नहीं आपको यह पूछा है फाइनली कितना कीजी है तो आप यह 14 और 29 एड कर दो कोई बुलाए find the weight of the new alloy ठीक है तो यहां पर अगर मैंने यह 21 है और यह 14 एड कर दिया तो इट विल 35 kg यह 35 kg आजाएगा ओके तो थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो अगर आपको यह solution पसंद आया होगा तो लाइक करिए हमारा चैनल सब्सकाइट करिए और अपने फ झाल